नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके चैनल ssc exam warrior में। दोस्तों, एक छोटा सा मुद्दा उठाया था SSC GD के एस्पिरेंट्स ने पच्चीस हज़ार सीटों की मांग को लेकर। अभी देखिए कितना बड़ा मुद्दा बन चुका है। सभी जगह से आवाज़ उठनी चालू हो चुकी है। कश्मीर से लेकर तमिलनाडु तक, गुजरात से लेकर असम तक लगातार जो है वीडियोज़ आ रही हैं। आप लोगों को मैं अपडेट भी दे रहा हूँ वीडियोज़ के माध्यम से। सभी स्टेट की मैंने आप लोगों को अपडेट दी है। आप लोगों को रेगुलर बताया है कि किस स्टेट में किस तरीके से भर्ती प्रक्रिया की सीट इंक्रीमेंट की मांग को लेकर कदम उठाए जा रहे हैं। अब देखिए दोस्तों, आप लोगों से अनुरोध है, दो आप लोगों का पाँच और छः नवंबर को दो दिन के लिए अमित शाह जी रैली करेंगे बंगाल के अंदर। तो बंगाल वाले एस्पिरेंट से अनुरोध है कि ये अमित शाह जी के रैली में अपनी मांग को रखें, मौन जुलूस निकालें और पोस्टर्स बैनर्स के साथ और मास्क पहनकर वहाँ पर पहुँचें, जिससे अमित शाह जी को भी पता चल सके कि आप लोगों की जो भर्ती प्रक्रिया है ये कितने लंबे समय अंतराल से अटकी हुई है। लगभग पिचासी हज़ार अभ्यर्थी ऐसे हैं जो अपनी भर्ती प्रक्रिया में सीट इंक्रीमेंट की मांग को लेकर वेट कर रहे हैं। सीट इंक्रीज हो जाए तो उनको ज्वाइनिंग मिले, वरना पिछली बार की तरह जो 2015 में उनके साथ हुआ था बिल्कुल ऐसा ही होगा। सब कुछ पास होने के बावजूद भी वो भर्ती प्रक्रिया से आउट करा दिए जाएँगे। अब तो उनके पास कोई अदर मौका भी नहीं है, क्योंकि इस बार अगर वो भर्ती प्रक्रिया से बाहर होते हैं तो वो नेक्स्ट भर्ती प्रक्रिया में आवेदन नहीं कर सकते। हज़ारों की संख्या में अभ्यर्थी हैं, तो सभी की मांग यही है कि सीट इंक्रीज़ की जाए और सभी MEDICAL FIT अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग दी जाए। लगभग एक लाख ग्यारह हज़ार पद खाली हैं सी ए पी एफ फोर्सेस के अंदर, तो सीट इंक्रीमेंट करना कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है किसी भी एसएससी के लिए या सीआरपीएफ के लिए। तो सिर्फ आप लोगों को मांग ज़रूर उठानी है। देखिए, मांग उठनी चालू हो चुकी है, लाखों की संख्या में ट्वीट्स आते हैं, मैसेजेज आते हैं। इसका मतलब ये है हम सब एकजुट हैं। सिर्फ आप लोगों को अपना मनोबल नहीं तोड़ना है। बारह नवंबर की डेट याद रखिएगा, बारह नवंबर को राजघाट पर सभी को एक साथ मिलकर मौन जुलूस निकालना है। जो अभ्यर्थी नहीं आ सकते वो हमसे यूट्यूब के माध्यम से कनेक्ट रहिएगा। जिस तरीके से भी आप लोगों की सपोर्ट की आवश्यकता होगी मैं आप लोगों को बता दूँगा। देखिए, पिचासी हज़ार से ज़्यादा अभ्यर्थी वहाँ पर पहुँच जाते हैं, क्योंकि आप आपसे अनुरोध मैं पहले ही कर चुका हूँ कि अपने साथ अकेले ना आएँ, अपने दोस्तों को लेकर आएँ। बेशक वो भर्ती प्रक्रिया से हैं या नहीं है, लेकर ज़रूर आएँ। आप लोगों को उनके साथ आना है और वहाँ पर एक जन सैलाब उमड़ेगा बारह नवंबर को राजघाट पर। और अगर लाखों की संख्या में अभ्यर्थी पहुँच जाते हैं तो सिर्फ एक घंटा काफ़ी है आप लोगों की मांग को मनवाने के लिए। राष्ट्रपति जी को ज्ञापन सौंपा जाएगा। देखिए दोस्तों, आप लोगों की सीट इंक्रीमेंट की मांग आप लोगों पर डिपेंड करती है। आप कितने लोग समर्थन देते हैं वो आप लोगों पर डिपेंड करता है कि आप लोगों की सीट इंक्रीज होगी या नहीं होगी। आप लोगों से अनुरोध है कि बंगाल वाले कैंडिडेट्स से मैं अनुरोध करना चाहता हूं कि पाँच और छः नवंबर को अमित शाह जी रैली करेंगे बंगाल के अंदर, तो सभी से अनुरोध है कि वहां पर ज़रूर आप लोग जाएं। बंगाल वाले कैंडिडेट्स के पास अभी टाइम है, आज का पूरा टाइम है, तो आप लोग अभी से बैनर्स बना लीजिएगा, कहाँ पर रैली होने वाली है इसका पूरा जायजा ले लीजिएगा। इसके बाद आप लोग वहाँ पर मौन जुलूस कर सकते हैं या किसी भी तरीके से अपनी बात को रख सकते हैं। और ज्ञापन तो आप लोग सौंप ही रहे हैं अपनी डिस्ट्रिक्ट में। सभी से अनुरोध है आप डिस्ट्रिक्ट वाले इकट्ठे हो जाइएगा, किसी भी स्टेट और किसी भी डिस्ट्रिक्ट वाले, और डिस्ट्रिक्ट एमएलए को दे सकते हैं या फिर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को दे सकते हैं, आप लोग ज्ञापन सौंप सकते हैं। तो ये ज्ञापन आप लोगों को पीएमओ ऑफिस या एमएचओ ऑफिस किसी के नाम से आप लोग दे सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोगों को ज्ञापन सौंपना है, अपनी मांग को रखना है। अपनी मांग को अपने आप रखने में कोई बुराई नहीं है दोस्तों। आप लोगों का साथ रहेगा तो आप लोगों की seat Increase हो जाएगी।